Hi everyone, this is Prince Katiyar and welcome to iNeuron. तो आज यार हम लोग बात कर लेंगे हमारे लिस्ट के operators and Function के बारे में। तो चलिए शुरू कर लेते हैं अपना आज का क्लास। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम देखना है कि हमें कौन-कौन से ऑपरेटर्स हम यूज़ कर सकते हैं अपने लिस्ट के लिए, ठीक है। तो हम बना लेते हैं एक हमारी लिस्ट जिसके लिए हो गया let's suppose one two whatever the value I am printing it is getting, okay. ये बना ली हमने, क्या एक लिस्ट बना ली, ठीक है। इसी तरीके से एक और लिस्ट बना ले ताकि हम चेक करके देख पाए कि ऑपरेशंस हम कर पा रहे हैं या नहीं। तो हमने एक और लिस्ट बना ली, ये छोटी सी, ठीक है। कितने एलिमेंट हुए, तीन दो पाँच, ठीक है, सेम एलिमेंट हो गए हैं। चलिए, तो हमने दोनों लिस्ट बना ली हैं। अब हम चाहते हैं क्या इन्हें ऐड करके देखना चाहते हैं। तो ये ऑपरेशन जहाँ पे हम प्लस कर रहे होते हैं इसे हम क्या बोलते हैं स्ट्रिंग में, कॉन्कैटिनेशन। तो लिख लेते हैं कॉन्कैटिनेशन ऑपरेशन यहाँ पर हमारा यूज़ हो पाएगा या नहीं। तो इसे हम एग्जीक्यूट कराने जा रहे हैं। तो जैसे ही हमने इसे एग्जीक्यूट कराया तो यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए आप यहाँ से लेके यहाँ तक की वैल्यूज़ हैं वो यहाँ पे आ चुकी हैं। इसके बाद ट्वेल्व से लेके बाद की वैल्यू सारी यहाँ पे ये एल वन वाली यहाँ पे प्रिंट हो गई हैं, ठीक है। तो हम एक यहाँ पे छोटा सा एक्सपेरिमेंट करेंगे। यहाँ पर हम एक और वैल्यू डाल दे रहे हैं, लेट्स सपोज ये वैल्यू हमने यहाँ पे डाल दी है। अब हम चाहते हैं क्या, अब नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं एक में फाइव हो गए हैं और एक में सिक्स हो गए। हम चाहते हैं कि अब ये रन वो हमारी ऐड हो पाएगी या नहीं, अगर नंबर ऑफ एलिमेंट अलग है। इससे सक्सेसफुली ये हमारा एग्जीक्यूट हो चुका है, मतलब कोई दिक्कत कोई एरर यहाँ पे नहीं आई है, ठीक है। चलिए, तो हमने क्या देखा कि ये वाली एलिमेंट थी, ये यहाँ तक आ गई। इसके बाद जितने भी एलिमेंट हमने यहाँ डाले वो इसके बाद आ जाएंगे। कोई नंबर ऑफ एलिमेंट इक्वल रखने की या नहीं रखने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ रही थी हमें। चलिए, ये हमने देख लिया। अब सेम ऑपरेशन हम कराना चाहते हैं, किसमें मल्टीप्लाई कराना चाहते हैं इन दोनों ही लिस्ट का, एल वन और एल का, ठीक है। तो जैसे ही मल्टीप्लाई कराएंगे आंसर आएगा कि नहीं, ठीक, कमेंट में जल्दी से बताइए। ओहो, तो जैसे ही हमने इसे एग्जीक्यूट कराया तो हमारा एरर आ चुका है, can't multiply sequence by a non integer of a type list, ठीक। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप लिस्ट से मल्टीप्लाई करा रहे हैं, ठीक है, तो आपकी एक वैल्यू कैसी होनी चाहिए, इंटीजर होनी चाहिए। क्यों? तो कर क्या रहा होता है बेसिकली, जो एल वन है आपकी लिस्ट है, तो अगर आप मल्टीप्लाई करा रहे हैं तो इसका मतलब क्या होता है, ये उसी लिस्ट को तीन बार करके लिख देगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, जो हमने स्ट्रिंग में भी देखा था, रिपीटिशन ऑपरेशन, ठीक है। तो इसे हम अगर एग्जीक्यूट कराते हैं तो ये देखिए अब तीन बार इसने लिस्ट को लिख दिया है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, ये पहली वाली हमारी यहाँ तक आ गई, ये वाली यहाँ तक आ गई है, ये तीसरी वाली यहाँ तक आ गई है। तो कुछ नहीं किया, बस उसी लिस्ट को तीन बार यहाँ पे करके लिख दिया गया। अगर हम एल वन को कराते हैं तो उसके लिए भी देखिए तीन बार जो भी वैल्यूज थी उसकी तीन बार यहाँ से लेके शायद यहाँ तक, ठीक है, उसके बाद ट्वेल्व से लेके फोर तक, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक तीन बार इसने लिख दिया। तो ये तो हमारा दोनों प्लस एंड एस्टिक ऑपरेशन। इसके अलावा ये किसी भी ऑपरेटर को सपोर्ट नहीं करता। अगर आप करना चाहते हैं let's suppose L minus L one, तो ये बोल देगा कि भैया ऐसा कुछ अनसपोर्टेड होता है, ऐसा आप यहाँ पे लिस्ट के साथ नहीं कर सकते। तो बेसिकली दो ही ऑपरेशन हमारे ये सपोर्ट करते हैं, उसमें भी इन तरीके से जो हमने देखे। अब हम लोग देख लेते हैं हमारा लूप में ये यूज़ कर सकते हैं हम लिस्ट को या नहीं, ये भी हम देख लेते हैं। तो लूप में किस तरीके से यूज़ करते हैं हम ऑलरेडी देख चुके हैं, फिर भी देखते हैं यहाँ पर भी। तो क्या लिखेंगे हम, फॉर लिखेंगे, ये हमारा क्या एक कीवर्ड होता है। आई हमने एक वैल्यू ले ली, एक लोकल वेरिएबल ले लिया, इसके बाद हमने इन यूज़ किया जो कि हमारा एक कीवर्ड भी है और एक मेंबरशिप ऑपरेटर भी है। तो इसके बाद हमने डाला एल वन, ठीक है, कि एल वन से आप वैल्यू निकालिए, ठीक है, आई में स्टोर करिए और लूप लगाइए, ये हमने इस स्टेटमेंट में लिख दिया। अब हम चाहते हैं इसे हम प्रिंट कराएं, तो जैसे ही हम प्रिंट कराएंगे तो क्या हो जाएगा, हमारा आई की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, एक एक करके एक एक करके यहाँ पे सारी वैल्यूज़ आपको देख पा रहे होंगे आप, ठीक है। अगर आप चाहते हैं एल वन में लगाएं तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, एल वन की वैल्यूज़ आपको यहाँ पे दिख जाएंगी, वो भी प्रिंट होते हुए। अब आप चाहते हैं कि नहीं मुझे कोई ऑपरेशन भी अगर यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं तो आप वो भी कर लीजिए। आई, ये हमने कौन सा ऑपरेशन लगा रहा है ये आपको बताना है। इस ऑपरेशन का मतलब अगर हम ऐसा लिख रहे हैं तो इसका मतलब क्या होगा ये आपको मुझे बताना है, ठीक है, बताते ही रहिएगा। तो अगर हम इसे एग्जीक्यूट करा रहे हैं तो क्या हो गया, ये जो भी इवन वैल्यूज़ थी वहाँ पे वो सारी वैल्यूज़ आ गई। इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा जो चीज़ें बची हुई थी वो नहीं आई। तो हम चाहते जो ऑड है तो हम क्या करेंगे, तो नॉट इक्वल टू लगा देंगे, उसी तरीके से नॉट इक्वल टू में ऑड वैल्यूज़ हमारी आ जाएंगी, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आप आराम से और भी जो ऑपरेशन आप यहाँ पे करना चाहें कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या करते हैं, देख लेते हैं कि ये हमारा मेंबरशिप के लिए काम कर रहा है कि नहीं। तो जैसे हमने यहाँ पे लिखा मेंबरशिप, ठीक है, अब इसे हम चेक कर लेते हैं। हमने क्या किया, लेट्स सपोज कोई वैल्यू हमें ध्यान होनी चाहिए, हम प्रिंट कर लेते हैं पहले एल वन। हम क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे थ्री टू थ्री को चेक करना चाहते हैं किसमें, एल वन में, कि ये यहाँ पे प्रेजेंट है या नहीं प्रेजेंट है। तो हम क्या करेंगे, लिख देंगे क्या, इफ, ठीक है, थ्री टू थ्री इन, ठीक है, एल वन, ठीक। अगर ऐसा है तो आप क्या कर दीजिए, प्रिंट कर दीजिए मेरे लिए क्या, यस इट इज़ प्रेजेंट, ठीक है, यस इट इज़ प्रेजेंट, ठीक है। अगर नहीं है तो आप प्रिंट कर दीजिए इट इज़ नॉट प्रेजेंट। तो उसके लिए अगर लेट्स सपोज हमने यहाँ पे वैल्यू चेंज कर दी, हमने कर दी टू वन थ्री, ये तो प्रेजेंट नहीं है, तो हमारा कोई भी यहाँ पे आंसर नहीं आएगा क्योंकि कंडीशन हमारी फॉल्स हो चुकी है। और फॉल्स कंडीशन के लिए हमने यहाँ पे कुछ लिख नहीं रखा है तो मतलब कुछ प्रिंट नहीं होगा। लेट्स सपोज हम लिख लेते हैं फॉल्स कंडीशन के लिए भी, तो जैसे हम क्या करेंगे, एस लिखा, इसके अंदर हम प्रिंट करा देंगे, क्या प्रिंट कराएंगे कि no it is not प्रेजेंट, ठीक। तो जैसे हमने इसे प्रिंट कराया तो ये क्या बता रहा है मैं, no it is not present. अगर हम चेक करते हैं क्या टू थ्री टू है क्या, तो ये बोलेगा हाँ ये वैल्यू प्रेजेंट है। तो मेंबरशिप ऑपरेटर्स में कंडीशंस में लगाने टाइम कंडीशंस के अंदर हम इसे यूज़ कर सकते हैं, किसको, हमारा इस इन ऑपरेटर को, ताकि हम क्या कर सकते हैं लिस्ट या स्ट्रिंग है इन सब में प्रॉपर कंडीशंस लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ तक हमने चीज़ें देख ली हैं। अगर हम चाहते हैं यहाँ पे क्या, लेट्स सपोज हमारे पास L is equal equal to L one या नहीं, वो तो हमें दिख रहा है कि ये बराबर नहीं है, तो क्या आना चाहिए, फॉल्स आना चाहिए। अगर हम यहाँ पे लिख रहे हैं कि नॉट इक्वल टू, तो ये क्या बता देगा, हाँ बिल्कुल सही बात बोले, ये अलग नहीं है, ये अलग है बराबर नहीं है, ठीक है। तो बस इतना ही हमें कवर करना था ऑपरेटर्स में, यही सारी चीज़ें हमें देखनी थी। अब हम क्या करते हैं, हम देख लेते हैं हमारे Function के बारे में। तो बना लेते हैं क्या अपना मार्कडाउन, ठीक है। Function हमने लिख दिया, अब इसे हम क्या करेंगे, बनाएंगे मार्कडाउन, उसके बाद इसे कर देंगे एग्जीक्यूट। तो हमारी हेडिंग अच्छी सी Function नाम से बन गई है। चलिए अब कौन-कौन से फंक्शंस यहाँ पे होते हैं तो वो हमें देखना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे हमारा क्या, लेंथ Function, ठीक है। लेंथ Function के बारे में हमने स्ट्रिंग में भी देखा था, ठीक है। तो ये एक ऐसे Function होते हैं जो हर डेटा टाइप पे हम लगा सकते हैं, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, एल या एल वन को कहाँ पास करना पड़ेगा, एल Function के अंदर। तो इसकी लेंथ कितनी है, इसी तरीके से हमने क्या देखा था कि एल वन की लेंथ हमने एक बढ़ाई थी, तो चेक कर लेते हैं। हाँ देखो ये सिक्स यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है, सिक्स यहाँ पे दिखा रहा है। तो ये हमारा क्या होता है, बेसिकली कितने एलिमेंट्स प्रेजेंट है उसके लिए चेक करते हैं, इसके लिए यूज करते हैं इसको, ठीक है। चलिए अब आगे देख लेते हैं कि मिन वैल्यूज को चेक करना है, तो हम क्या करेंगे, एल वन में हमारी मिन वैल्यू क्या है, ये फाइव है। इसी तरीके से अगर हम चेक करते हैं मिन वैल्यू किसमें, एल में, तो क्या हो जाएगी हमारी फोर थी वहाँ पे, ठीक है। अगर हम मैक्स चेक करेंगे तो इसी तरीके से हमारा मैक्स भी हो जाएगा। यहाँ पे हम चेक करेंगे मैक्स वैल्यू तो क्या हो जाएगी एल वन में, ठीक है। तो ये फोर टू थ्री टू ये लास्ट वाली वैल्यू सबसे बड़ी हो गई, ठीक है। अब हम क्या चाहते हैं, और भी फंक्शंस होते हैं हमारे, लाइक काउंट, काउंट करते हैं। ये हमारा क्या करेगा, काउंट करता है। किसको काउंट करना है ये हमें थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। इस Function को हम कैसे यूज़ करेंगे, अगर हम इसे ऐसे लिख रहे हैं तो ये हमारा क्या दे देगा, एरर। क्यों? क्योंकि ये Function होता है हमारा किसके लिए, लिस्ट के लिए। तो अगर कोई Function लिस्ट क्लास से बिलोंग करता तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसे बताना पड़ेगा ये लिस्ट क्लास के लिए Function है। तो कैसे बताते हैं, उसके ऑब्जेक्ट या उसके वेरिएबल के थ्रू। तो हमने क्या किया, एल डॉट काउंट, ठीक है। तो अभी भी एग्जीक्यूट कराएंगे तब भी ये हमारा क्या दे देगा, एरर, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये बोला कि भाई आपने चेक नहीं किया, आपको आर्गुमेंट देना था, लेकिन आप तो आर्गुमेंट दे ही नहीं रहे, तो हम एरर दे देंगे, ठीक। तो कैसे चेक करेंगे, इसमें क्या क्या देना है हमें, शिफ्ट प्लस टैब किया तो यहाँ पे बता रहा है ये वैल्यू दे दो भाई, जो भी वैल्यू आपको चेक करना है, जिसका काउंट चेक करना है वो वैल्यू आप यहाँ पे दे दो। तो हमें नहीं पता क्या वैल्यू, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे हम एल वन लिख ले रहे हैं, ठीक है। ट्वेल्व कितनी बार आ रहा है वो बताइए आप, ठीक है। तो जैसे हम एग्जीक्यूट कराया ऐसे तो ये सक्सेसफुली रन हुआ और बता भी दिया क्या कि एक बार आपने ट्वेल्व लिखा था। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एक बार किसी एलिमेंट को डबल करते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक लिस्ट बनाई, ठीक है। ये हम क्या कर रहे हैं, जैसे ही हमने चीज़ें पढ़ी हैं उसको यूज़ कर ले रहे हैं। तो हमने लिख दिया यहाँ पे ट्वेल्व, थर्टी वन, थर्टीन या फाइव, तो इन एलिमेंट्स को हमने यहाँ पे ऐड कर लिया। अब हमने क्या किया, इसको किसी एक और वेरिएबल या लिस्ट के अंदर स्टोर करा लिया। अब हम क्या कर रहे हैं, इसको यहाँ पे पास करेंगे ताकि हम क्या चेक कर पाएँ, ठीक, वो सॉरी क्या कर दिया, ट्वेल्व यहीं पे रहेगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको कर देंगे एल थ्री की जगह पे, ठीक है। तो जैसे ही हमने यहाँ पे एल थ्री डाला, ये हमारा कैपिटल है, ओहो इसको हमें स्मॉल करना पड़ेगा, तो इसको हम स्मॉल कर लेते हैं। अब इसे हम एग्जीक्यूट कराएंगे तो ये बता रहा है कि ट्वेल्व, ठीक है, जो एल थ्री अगर हम प्रिंट करा रहे हैं एल थ्री, तो आप देखिएगा ट्वेल्व एक बार हमारा यहाँ पे है, ट्वेल्व एक बार हमारा यहाँ पे है, इसलिए इसका काउंट कितना आ गया, टू आ गया, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि काउंट Function हमारा किस तरीके से काम करता है, ठीक है। इसी तरीके से हम देख लेते हैं हमारा क्या होता है, एक Function, Function होता है हमारे पास सॉर्टेड, ठीक है, सॉर्टेड नाम का हमारे पास एक Function होता है सॉर्टेड। तो अब हम यहाँ पे कहाँ पे पास करें वैल्यू या हमें कराना है, तो हमें चेक करना पड़ेगा इस Function के अंदर हमें क्या पास करना होता है, तो इटरेबल्स पास करना होता है, ठीक है। तो हमने क्या किया, इटरेबल्स पास कराना मतलब ये सबके लिए बना है क्या, चेक कर लेते हैं कैसे, एल थ्री जैसे किया तो ये हमारा सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया। आप देख पा रहे हैं क्या भाई कि यहाँ पे ट्वेल्व था, यहाँ पे लास्ट में फाइव था, लेकिन यहाँ एक प्रॉपर अरेंजमेंट के साथ असेंडिंग ऑर्डर में चीज़ों को इसने प्रिंट कर दिया। तो यही होता है हमारा सॉर्टेड Function, ये चीज़ों को या लिस्ट को क्या करता है, चेंज कर देता है उनको असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में। अगर हमें करना है तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं। हम चाहते ठीक है असेंडिंग है, लेकिन हमें चाहिए क्या, डिसेंडिंग। तो हमने क्या देखा था, रिवर्स कर दीजिए आप, रिवर्स इक्वल टू, जैसे ही आप करेंगे क्या, ट्रू, ठीक है, ट्रू करेंगे तो आपका क्या होगा, ये सारी वैल्यूज डिसेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट हो जाएंगी, ठीक। अगर आप यहाँ पे भी अगर एल थ्री प्रिंट कर रहे हैं तो आप क्या देख रहे हैं, जो हमारी ओरिजिनल लिस्ट थी, जो ओरिजिनल लिस्ट थी वो तो वैसी ही है, बस ये यहाँ पे वैल्यू को चेंज करा रहा है, ठीक है। मतलब एक्चुअल लिस्ट में हमारे कोई भी अंतर नहीं आएगा अगर हम सॉर्टेड यूज़ करते हैं। तो अगर हम चाहते हैं कि एक्चुअल लिस्ट में भी अंतर आए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, लिस्ट का Function यूज़ करना पड़ेगा, जो कि हमारा क्या होता है, सॉर्ट। तो हम क्या करेंगे, एल थ्री के बाद क्या लिखा, सॉर्ट, ठीक। तो जैसे हम इसे लिखेंगे, एग्जीक्यूट कराएंगे, तो अब हम अगर एल थ्री को चेक करेंगे तो आंसर क्या आना चाहिए, प्रॉपर असेंडिंग ऑर्डर में एक लिस्ट आनी चाहिए, ठीक है। अब एल थ्री अगर हम जब भी प्रिंट कराएंगे कि ये वाली एल थ्री ना के कौन सी आएगी, ये, क्योंकि यहाँ पे हमने सॉर्ट Function इस लिस्ट पे लगा दिया है, तो अब हमेशा वो वैसे ही रहने वाली है, ठीक है। हम चाहते हैं ठीक है ये सॉर्ट कर लिया, इसको अगर हमें डिसेंडिंग में करना है, लिस्ट को प्रॉपर डिसेंडिंग में करना है, तो इसके लिए हमें लगाना पड़ेगा क्या, रिवर्स Function, ठीक है। जैसे यहाँ पे हम क्या करते थे, सॉर्टेड में रिवर्स अंदर लगा देते थे, तो यहाँ अगर हम पूरी लिस्ट के अंदर वो सारे चेंजेस करना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा एल थ्री के अंदर लगाना पड़ेगा रिवर्स Function, ठीक। तो जैसे हम यहाँ पे लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये हमारा एग्जीक्यूट हो गया। और अब हम अगर इसे प्रिंट करके देखेंगे तो ये देखिए ये हमारी वैल्यू कैसी हो गई, रिवर्स फॉर्मेट में प्रिंट हो गई। अब अगर हम एल थ्री को चेक करेंगे हमेशा तो कैसी रहेगी, रिवर्स में रहेगी। मतलब सॉर्ट Function और रिवर्स Function लिस्ट में चेंजेस करते हैं, जबकि हमारा सॉर्टेड Function होगा वो लिस्ट में चेंजेस नहीं करेगा। वो क्या करेगा, सिर्फ टेम्परेरी बेसिस पे उसको स्टोर करा देता है, जैसा आप बोलोगे असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो यही थे हमारे कुछ फंक्शंस जो बचे हुए थे अभी तक। तो आई होप कि आपको ये समझ में आए होंगे क्या होता है sort, sorted, reverse, count function कैसे यूज़ करते हैं, मिन मैक्स, ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी बहुत बार देख चुके हैं, ठीक है। सो आज के लिए हम बस इतना ही रखते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम टपल्स को कवर करेंगे। और thank you for watching the video, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.